Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं Dr. Kaveri Haldar और आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं लोहे के बारे में। लोहा जो आपके शरीर की सारी थकावट को दूर कर देगा, आपके शरीर की खून की कमी को दूर कर देगा। इतना शक्तिशाली है लोहा। कभी सोचा है आपने? पहले जो बर्तन बना करते थे लोहे के बनते थे, उन बर्तनों में खाना बनता था। तो जब खाना उसमें पकता था तो उसके साथ में लोहे की मात्रा हमारे शरीर को मिल जाती थी, जिसके कारण हमारे खून की मात्रा जो है वो बराबर बनी रहती थी और खून की कमी नहीं होती थी। लेकिन आज सब बदल चुका है। नॉन स्टिक यूज़ करते हैं, कुछ जर्मन के बर्तन यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से बर्तन बदल चुके हैं, खाना बनाने का ढंग बदल चुका है। और जैसे जैसे ये बदलाव आया है वैसे वैसे हमारी शारीरिक क्षमताओं में भी कमी आई है। पहले मुहावरे भी हुआ करते थे, कुछ भी बात रहता था तो लोहे के चने चबाना या किसी से लोहा मनवाना। तो अब ना हमारे दांत उतने मजबूत रह गए हैं कि लोहे के चने चबा सके, और ना शरीर में इतनी क्षमता बची है कि किसी बात का लोहा मनवा सके। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप अपनी शारीरिक कमजोरी को किस प्रकार लोहे से दूर कर सकते हैं और क्या ऐसा है लोहे में जिसके कारण आपके शरीर में खून की मात्रा बराबर बढ़ जाएगी। और खून की मात्रा जब शरीर में बढ़ती है तो मैं पहले के वीडियो में भी आपको बता चुकी हूँ, जब खून की मात्रा हमारे शरीर में बढ़ती है तो ऑक्सीजन का लेवल भी हमारी बॉडी में अच्छा बना रहता है, जिससे हमारे शरीर का हर एक भाग, हर एक टिश्यू, हर एक अंग वो एनर्जी से भरा हुआ रहता है, क्योंकि उसको प्रॉपर मात्रा में ऑक्सीजन मिलता है। जब प्रॉपर मात्रा में ऑक्सीजन मिलेगा तो वो बढ़िया से सांस ले पाएगा और अच्छे से अपना काम कर पाएगा। तो होम्योपैथी में बहुत ही असरदार मेडिसिन है जो कि लोहे से बनती है। जी हाँ, यही लोहा जिसकी मैं बात कर रही हूँ। ये मेडिसिन है Ferrum met. लोहे से बनती है ये मेडिसिन, और ये मेडिसिन आपके शरीर की कमजोरी, थकावट, खून की कमी को दूर करके आपको एक शक्ति देगी, आपकी हेल्थ को बहुत ही स्ट्रांग करेगी। तो आइए जानते हैं इस मेडिसिन के बारे में, कैसे ये आपकी शरीर में खून की मात्रा को बराबर करती है। तो शुरू करते हैं। शरीर में खून की कमी को एनीमिया कहा जाता है। दोस्तों, एनीमिया वैसे तो बहुत प्रकार के होते हैं। एनीमिया के कारण बहुत से हैं, जैसे हमें खान पान हमारा सही मात्रा में नहीं होना, फूड्स में iron होते हैं वो हमारी बॉडी को नहीं मिल पाता, iron जो है वो बॉडी में हीमोग्लोबिन को फॉर्म करने में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। जब iron मिलता है तो अच्छे तरीके से हमारे रेड blood सेल्स है उसमें हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन हो पाता है, तो जिसके कारण हमारे शरीर में बराबर से iron की मात्रा बनी रहती है, तो वो खून की मात्रा बराबर बनी रहती है। खून की कमी के बहुत सारे कारण हैं, जैसे खान पान, और महिलाओं में ज़्यादातर होता है पीरियड्स आते हैं उनके हर महीने, तो उससे खून की कमी हो जाती है उनको। और प्रेगनेंसी पीरियड में ज़्यादा डिमांड होती है तो उस टाइम पे भी हीमोग्लोबिन की मात्रा जो है शरीर में कम हो जाती है, इसलिए मोस्टली उन्हें iron की टैबलेट्स दी जाती है खाने के लिए। और अगर कोई पुरानी बीमारी से अगर आप सफ़र कर रहे हैं, जैसे किडनी प्रॉब्लम हो गई या कोई बड़ी बीमारी हो गई, वो चल रहा है लंबे टाइम से, तो उसके कारण भी शरीर में खून की मात्रा धीरे धीरे कम होने लगती है और कमजोरी आने लगती है। इसके अलावा दूसरे कारण की बात करें तो कभी जब अगर एक्सीडेंट वगैरह हुआ या कोई चोट वगैरह आई आपको और सीवियर blood लॉस हो गया, तो एनीमिया की कंडीशन आ ही जाती है। जब भी शरीर में रेड blood सेल्स का फॉर्मेशन कम हो जाएगा तो एनीमिया की कंडीशन आएगी। iron नहीं मिलने के कारण हीमोग्लोबिन नहीं बन पाएगा, हीमोग्लोबिन नहीं बनेगा तो बॉडी के टिश्यू ऑर्गन को प्रॉपर मात्रा में ऑक्सीजन सप्लाई नहीं हो पाएगी। तो जो खून की कमी को हम नॉर्मल समझ के छोड़ देते हैं कि डेली अरे यार चलो ठीक है थोड़ा बहुत कम हुआ तो खान पीन में हम लापरवाही बरत देते हैं, iron के टॉनिक सप्लीमेंट्स वगैरह भी हम कुछ दिन लेते हैं फिर छोड़ देते हैं, अरे चलो छोड़ो ठीक है काम चल रहा है। 7 ग्राम हीमोग्लोबिन की मात्रा 7 ग्राम या फिर कहते हैं 10 ग्राम 9 ग्राम इतने रहते हैं तो हम ठीक है यार काफ़ी है चल जाएगा, इससे ज़्यादा हम उसको बढ़ाने के बारे में नहीं सोचते, जबकि ये हमारे शरीर के लिए कितना ज़्यादा ज़रूरी है। और फिर हम कहते हैं कि हमें कमज़ोरी लग रही है, हमारा सर दुख रहा है, चक्कर आ रहे हैं हमको, घबराहट हो रही है, ये सारी कंप्लेन लेकर के लोग क्लिनिक्स में आते हैं। लेकिन हमें ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हमें अपनी डाइट में ऐसे तत्वों को शामिल करना ज़रूरी है। सिर्फ खाना खाना नहीं है, खाने में ऐसे चीज़ें होनी चाहिए जो हमारे शरीर को विटामिन से भर दे, जितनी हमारी बॉडी को नीड है, ताकि हमारी बॉडी ऑर्गन प्रॉपर काम कर सके। जब वो प्रॉपर काम करेंगे तो फिर बीमारी की कोई बात आएगी ना, आपका सर दुखेगा, ना कमजोरी, ना घबराहट, ना चक्कर होगा। तो Ferrum met होम्योपैथी की बहुत ही असरदार मेडिसिन है।
ये आपके शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा को भी बढ़ाएगा, आपकी खून की मात्रा को बराबर लेवल में लाएगा और आपकी कमज़ोरी, थकान, घबराहट, चक्कर सबको दूर कर देगा। तो सबसे पहले एनीमिया पे बात करते हैं। जब आपके शरीर में खून की मात्रा कम होती है लेकिन फिर भी आपको शरीर को देखकर कैसा लगेगा कि नहीं, इनके शरीर में खून है, एक लालिमा बनी हुई रहती है, बढ़िया दिखेगा, रेड रेड दिख रहा है, अरे मतलब बहुत खून है। लेकिन होता यह है कि iron की मात्रा प्रॉपर नहीं होती उनकी बॉडी में, खून की मात्रा में कमी होती है, जिसके कारण से उनको सर दर्द, घबराहट, सांस लेने में तकलीफ, जो धीरे धीरे बाद में चल कर के एज़मा का रूप ले लेती है, दम सांस का रूप ले लेती है। अगर थोड़ी सी सीढ़ियाँ वगैरह चढ़ते हैं तो हाँफने लगते हैं, कोई भी काम करने में मन नहीं लगता है, भूख लगती है और भूख नहीं भी लगती है, और जब भूख लगती है तो इतना खा लेते हैं इकट्ठा कि ओवर, और जब भूख नहीं लगती है तो नहीं खाते हैं। इस तरीका का विचित्र लक्षण मिलता है Ferrum met में। साथ में इसमें देखेंगे आपकी डल सा चेहरा लगता है इनका, थका थका सा, आलसी बहुत रहती है इनमें, दिन भर पड़े रहने की इच्छा, कुछ काम करने में मन नहीं लगता, और खाना खाते हैं तो उल्टी का भी मन होने लगता है। इस तरह के लक्षण अगर आप में मिल रहे हैं और आपके शरीर में खून की मात्रा कम है तो ये iron मेडिसिन, ये Ferrum met बेस्ट है आपके लिए। इस मेडिसिन में एक दो विचित्र लक्षण और हैं, जैसे कि बहता हुआ पानी अगर देखेंगे तो चक्कर आने लगता है, सर घूमने लगता है। अगर ऊपर में है, हाइट में है और वहाँ से नीचे देख रहे हैं वो, तो भी उनको चक्कर आने लगते हैं। मतलब कितनी ज़्यादा कमज़ोरी है समझिए आप। तो इस तरह की कमज़ोरी में ये मेडिसिन बहुत ही अच्छा काम करती है। और साथ में कमर में दर्द भी होता है, हिप रीजन में दर्द होता है। तो इस तरह से Ferrum met आपकी बॉडी में असर करके आपके शरीर में खून की मात्रा को बराबर करती है। तो ये लक्षण अगर आपके लक्षणों से मिल रहे हो तो आप बिल्कुल ये मेडिसिन ले सकते हैं। अब बात करते हैं कि आप डाइट में ऐसा क्या लें जिससे आपके शरीर में iron की मात्रा सही हो जाए। तो डाइट में आप हरी सब्जियां ले सकते हैं, पालक ले सकते हैं, बीन्स ले सकते हैं और गुड़ खा सकते हैं। गुड़ से भी प्रचुर मात्रा में iron मिल जाता है। मूंगफली, गुड़ के साथ में मूंगफली या जिसको चिक्की कहते हैं वो खा सकते हैं आप। और सी फूड खा सकते हैं अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो।
साथ में आप अनार खा सकते हैं, चुकंदर खा सकते हैं, ये सब में भर मात्रा में iron होता है। तो आप अपने डाइट को जब मेडिसिन के साथ में सही रखते हैं, प्रॉपर रखते हैं, जैसा कि मैं अपने पिछले वीडियो में आपको बता चुकी हूँ कि हमारी डाइट का हमारे हेल्थ के लिए, मेडिसिन के काम करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो आप डाइट के साथ साथ मेडिसिन को लेंगे अगर आप, तो आपकी ये प्रॉब्लम जो है खून की कमी या एनीमिया कह लीजिए, ये पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी। तो ये होम्योपैथी की मेडिसिन आज मैंने आपसे डिस्कस करी है एनीमिया के लिए। आपका अगर हीमोग्लोबिन लेवल 7 ग्राम, 8 ग्राम, 9 ग्राम, 10 ग्राम बहुत कम चल रहा है, तब भी ये मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है, क्योंकि ये पूरे आपका इंटरनल लेवल से जा कर के अच्छी तरीके से आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करके आपके शरीर में खून की मात्रा को बढ़ाने में बहुत हेल्प करेगी। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अच्छा तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे और भी ऐसे वीडियोस आप तक पहुंच सकें। Thank you.